Good evening friends, welcome you all. You are watching Ajay blog lover channel and this is Ajay. काफ़ी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट, काफ़ी लोग मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि यार गोल्ड पे वीडियो बना लीजिए। गोल्ड पे मैंने काफ़ी वीडियो नहीं बनाए, शायद दो या तीन दिन हो गए मुझे वीडियो नहीं बनाए, क्योंकि उसका रीज़न है दोस्तों, गोल्ड के वीडियो मैंने इसलिए नहीं बनाए क्योंकि जब भी मैं गोल्ड का वीडियो बनाता हूँ दोस्तों मुझे उतना सपोर्ट मिलता नहीं है, का बहुत कम लोग देखते हैं उस वीडियो को, तो इसीलिए मैंने आ, इतना फ्रिक्वेंटली मैं गोल्ड पे वीडियो नहीं बनाता हूँ। लेकिन कुछ सब्सक्राइबर ने मुझे स्पेशली रिक्वेस्ट की है व्हाट्सएप पे कि सर प्लीज़ हमारे लिए बना लीजिए। So I would say like every subscriber counts, family है, तो मैंने सोचा कि आज टाइम भी है मेरे पास, Saturday I was not going anywhere, I was at my home, right. तो मैं मुझे लगा कि मुझे एक वीडियो बना लेना चाहिए गोल्ड पे। तो अभी गोल्ड कमोडिटीज़ पे वीडियो बनाने वाला हूँ दोस्तों। मंडे के क्या ट्रेडिंग लेवल्स रहेंगे, और काफ़ी लोगों के क्वेश्चन है सर ये नीचे क्यों जा रहा है, ठीक है ना, वन मंथ का, ठीक है ना। तो आई विश कि मैं फ्रिक्वेंटली वीडियो बनाता तो शायद मैं आपको इसी लेवल पे आपको सेल करने के लिए बोल लेता और अभी तक तो आप लोगों ने काफ़ी मुनाफा कमा लिया होता। लेकिन because of you are not supporting on gold videos, I was not able to make a videos on that. Okay, कोई बात नहीं, अभी वीडियो बनाएंगे जब भी मेरे पास टाइम मिलेगा। आपके सपोर्ट के बिना कुछ नहीं होगा दोस्तों, जैसा आपको सपोर्ट मिलेगा उसी तरीके से सप्लाई डिमांड, आप जानते हैं हमारा economic concept. So this is Ajay, you watching Ajay blog lovers channel. जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के, या आप जैसे सब्सक्राइब करोगे बेल आइकन दबा के आपको ऑल का ऑप्शन मिलेगा, वो अगर क्लिक करते हैं तो आपको वीडियो की अपडेट्स टाइम टू टाइम मिल जाएंगे। And this is my new channel, you can go ahead. This is Ajay का उल्टा चश्मा। यहाँ आपको स्टॉक मार्केट के मोटिवेशनल वीडियोस मिलते हैं, सारी ट्रिक्स, किस तरीके से कमाते हैं पैसा, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, सारे मोटिवेशनल वीडियोस आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड यहाँ मिल जाएंगे। इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल दबा सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। रिक्वेस्ट है दोस्तों, शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो देखिए अगर आपको ट्रेडिंग, अच्छे ट्रेडिंग लेवल्स चाहिए और आपको साथ साथ में नॉलेज और स्किल भी चाहिए तो, ठीक है ना। तो बात कर लेते हैं गोल्ड में ऐसी क्या न्यूज़ आई है जिसकी वजह से मैं ये चीज़ आपको बोल रहा हूँ कि आ, नहीं, गोल्ड में ऐसी क्या न्यूज़ आई है जिसकी वजह से फर्स्ट ऑफ ऑल ये वीडियो बनाने के लिए मैं इतना उत्सुक हुआ हूँ, ठीक है ना। और आप जो काफ़ी लोग मुझसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि इतना नीचे क्यों गया, तो इसका बहुत एक ऑब्वियस रीज़न है दोस्तों, ठीक है ना। अभी क्या हो रहा है, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो स्टैट्स वगैरह हैं, राइट, उन स्टैट्स के बारे में बताना चाहता हूँ, जो न्यूज़ आई है उसका एनालिसिस करके, ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा कि ये गोल्ड के प्राइसेस है जो डाउन क्यों गए हैं इंडियन मार्केट में, राइट। उसके बाद अपन XAUSD वाला मार्केट भी देखेंगे, राइट, लेकिन पहले हम ये वाला मार्केट देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हुआ क्या है कि अभी जो डॉलर्स की रेट जितनी हाई जा रही है, नो, डी डॉलराइजेशन वगैरह का जो भी माहौल चल रहा है मार्केट में, तो डॉलर रेट जब हाई जा रही है तो सभी कंट्रीज अभी मुझे लगता है कि सोना इंपोर्ट करने में लगी हुई है। देखो गोल्ड भी एक असेट्स होता है, you know, ठीक है ना। किसी भी फॉरेक्स रिजर्व में जो एक कंपोनेंट होता है वो गोल्ड भी होता है, राइट। जैसे रशिया के पास काफ़ी सारा गोल्ड, तो हम यूएई से गोल्ड इंपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारा गोल्ड कम पड़ने लगा है। सभी कंट्रीज कर रही है, चाइना ने तो मुझे लगता है 160 टन का गोल्ड you know उन्होंने इंपोर्ट किया है, और हमारा आई थिंक यूएई से गोल्ड लेने के बाद हमारा 80 टन हो जाएगा दोस्तों, राइट। तो सारी कंट्रीज अभी गोल्ड पे है क्योंकि उनको डी डॉलराइजेशन करना है, उनको डॉलर पे डिपेंड नहीं रहना। उनको भी पता है आने वाले टाइम में डॉलर की वैल्यू बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि सारी कंट्रीज अभी अपनी अपनी करेंसी में ट्रेड करने की इच्छुक है। आपको मैंने आप पहले भी बोला कि अभी ये जो टाइम चल रहा है ना दोस्तों, बड़ा रिवोल्यूशनरी चल रहा है, सारे ग्लोबल चेंजेस अभी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। ये जो रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से ना सब लोगों को समझ आ गया, सबके सर पे ना टपली पड़ी हुई है, सबको समझ आ गया कि यार हमें मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट करना है। हमारे मोदी साहब को एकदम से याद आ गया कि मेक इन इंडिया करना है, डिफेंस का, जैसे ही रशिया यूक्रेन वॉर आया you know, तो काफ़ी लोगों के ना टपली पे पड़ी है, तो उनको समझ आया कि भाई हमको ये करना है, ठीक है ना। तो सारी कंट्रीज इसी जद्दोजहद में लगी। अमेरिका नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के प्रोडक्शन में लगा हुआ है, ठीक है ना। यूरोप अल्टरनेटिव ऑप्शंस ढूंढ रहा है, wind energy, solar energy, so सब कुछ चल रहा है दोस्तों, you know. तो अभी हम यूएई से बहुत ज़्यादा गोल्ड इंपोर्ट करने वाले हैं, जो हमें सस्ते दामों में मिलेगा, डिस्काउंटेड रेट में मिलेगा अभी के हिसाब से, राइट। लेकिन चाइना ने भी काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस से बाय किया है यूएई से, ऑलरेडी वो बाय कर चुका है, वी आर लेट, राइट, ठीक है ना। तो अभी हम इंपोर्ट करने वाले, उसकी वजह से क्या होने वाला, तो देखिए अभी तो क्या मार्केट में थोड़ा सा वॉलेटिलिटी थी, शॉर्टेज थी गोल्ड की। आपको पता होगा कि जब भी हम कोई आरबीआई नोट छापती है तो उसके एवज में उनको गोल्ड रखना पड़ता है, राइट। उसी के हिसाब से तो ऐसा नहीं कि हम ज़्यादा गोल्ड खरीद के ज़्यादा नोट छाप लेते हैं, लेकिन क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस हो जाएगा, जब सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, डिमांड कम रह जाएगी, तो पूरा मार्केट CRASH हो जाता है, ठीक है ना। वो चीज़ मैं आपको बाद में समझाऊंगा, लेकिन एक एक लिमिटेड अमाउंट में हमें गोल्ड चाहिए। और हमारे फॉरेक्स में भी एक, जैसे गोल्ड एक गारंटी होती है ना, जैसे हम बोलते हैं ना, अगर आपको कोई लोन लेना है, एजुकेशन लोन लेना है, तो आप क्या करते हैं, एजुकेशन या कोई पर्सनल लोन लेना है तो आपको गोल्ड पे लोन मिल जाता है। उसी तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में भी गोल्ड पे लोन मिलता है, ठीक है ना। तो ये आपका फॉरेक्स रिजर्व का एक पार्ट होता है। तो हर कंट्री चाह रही है कि जितना से ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड खरीद सके, क्योंकि अभी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है, राइट, ठीक है ना। उसी की वजह से दोस्तों जैसी ये न्यूज़ आई, अब देखिए आप ये मार्केट कब से गिरने लगा है, आप देखिए डेट क्या है। अगर आप ये डेट देखिए दोस्तों तो ये है सात तारीख से, क्योंकि सात तारीख के पहले ही दोस्तों ये न्यूज़ आई थी कि हम यूएई से बहुत ज़्यादा अमाउंट गोल्ड का खरीदने वाले हैं। जब मार्केट में सप्लाई ज़्यादा हो जाती है, अभी तो कमी थी, ठीक है ना, तो डिमांड ज़्यादा थी, अब सप्लाई ज़्यादा हो गई, तो ऑब्वियसली जब गोल्ड मार्केट में बहुत ज़्यादा आने लग गया तो ऑब्वियसली उसकी प्राइसेस वगैरह थोड़ी सी डाउन जाती है, ठीक है ना। समझ रहे हैं ना आप, जितना ज़्यादा बल्क में अमाउंट होता जाता है उतनी प्राइसेस सस्ती होती जाती है। अगर मैं एक कॉपी का बंडल अगर मैं आपको दस रुपये में बेचता हूँ, लेकिन मेरे पास एक टन का बंडल और अगर आप एक टन एक साथ ले रहे हैं तो काफ़ी सस्ता पड़ता है आपके लिए भी, कस्टमर के लिए भी और क्लाइंट के लिए भी, राइट। तो वही चीज़ दोस्तों यहाँ हो रही है, ठीक है ना। तो अभी ये डील हुई है, ठीक है ना, उसी डील की वजह से ये हालत हो गई है। और जब आएगा तब क्या हालत होगी। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों गोल्ड में आपको करना क्या है, ठीक है ना। गोल्ड में क्या करना, अभी ट्रेड कर रहा है पचास हज़ार एटी नाइन पे, राइट, ठीक है, पचास हज़ार नवासी पे कर रहा है। तो सबसे पहले मैं इंडियन मार्केट की बात कर लेता हूँ, फिर XAUUSD की भी बात करेंगे। देखिए तो आप चाहते तो पहले XAUSD की बात कर लेते हैं दोस्तों, हमारे ये इंटरनेशनल मार्केट की बात कर लेते हैं गोल्ड की, राइट, ठीक है ना। Gold Spot US dollar की बात कर लेते हैं। मैं इसको इसी तरीके से बोलता हूँ, मेरा बोलने का तरीका अलग ही है, ठीक है ना। तो देखो ये नीचे जा रहा है, सोलह सौ तैंतालीस पॉइंट नाइन जीरो पे आ गया। हालांकि मैंने एक वीडियो बनाया था, बहुत पहले वीडियो बनाया था दोस्तों, अगर आपको पता है नहीं पता है, मैंने काफ़ी पहले वीडियो बनाया था गोल्ड पे, आप जाके देखिए, मैं हो सकता है आई बटन पे आपको डाल दूं दोस्तों, ठीक है ना। तो गोल्ड पे मैंने एक वीडियो बनाया था बहुत पहले और मैंने बोला था कि आपको ये देखिए, ये वाला, आप ये वाला वीडियो देखेंगे दोस्तों, काफ़ी कम व्यूज़ मिले। देखिए दोस्तों कहाँ नहीं, इसमें इसी वजह से मैं ये वीडियो नहीं बनाता हूँ, राइट, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है दोस्तों। तो देखिए ये मैंने वीडियो बनाया था, इसमें मैंने क्लियर कट बोला था, छः दिन पहले बनाया था मैंने, और जिस दिन से क्राइसिस हुआ ना, अब ये देखो क्राइसिस कब से हुआ है, तो आई विश कि मैं पहले वीडियो बना लेता तो शायद natural gas and crude oil की तरह आप भी कमा पाते। वन वीक से ही डाउनफॉल हो रहा है और वन वीक पहले ही मैंने CRASH का वीडियो बनाया था कि मंडे ये CRASH होने वाला है और वही हो रहा है दोस्तों। शॉर्ट टर्म में भी मैंने यही बोला था, ठीक है ना। अब आप ये वीडियो जाके देख लीजिएगा तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है ना। और नेचुरल गैस क्रूड ऑयल में भी अगर आप ट्रेड करते हैं, अगर नए सब्सक्राइबर नए व्यूअर था, आप उसमें भी जाके मेरे जो भी वीडियोस वगैरह वो देख सकते हैं, ठीक है ना। चैनल तो आपके सामने है ही, Ajay Blog lovers चैनल्स। देखिए अब क्या करना है, ठीक है ना। हालांकि मैंने काफ़ी मुनाफा कमाया है, लेकिन मैंने वीडियो नहीं बनाया था दोस्तों, क्योंकि वीडियो बना के मैं करूँ क्या, राइट, क्या करूँ, वीडियो को देखने वाला ही नहीं है। दस या पंद्रह लोगों के लिए मैं अलग से सेपरेट वीडियो नहीं बना सकता, आप समझ सकते हैं, राइट। इतना टाइम मुझे भी नहीं रहता है। Saturday Sunday I was free today, right, but I am not sure कि मैं आने वाले सैटरडे संडे, क्योंकि काफ़ी सारी ट्रिप्स वगैरह होती रहती है, फिर मंडे टू फ्राइडे ऑफिस का काम भी रहता है, तो जब तक आपका सपोर्ट नहीं मिलता, एक मोटिवेशन नहीं मिलता, you know support मिलता है ना, तो रात की बारह बजे उठ के भी मैं वीडियो बना लेता हूँ। लेकिन अब जब व्यूज़ नहीं आ रहे तो मेरा थोड़ा मोरल डाउन हो जाता है, राइट। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं XAUSD gold spot US dollar का मंडे को क्या ट्रेंड रहेगा और आने वाले शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में इसका क्या ट्रेंड रहेगा, उसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेंगे। स्टैट्स तो मैंने आपको बता ही दिया कि गोल्ड का क्या चल रहा है, राइट, ठीक है ना। और गोल्ड अमेरिका डंप कर रहा है, ठीक है ना, उसकी एक वजह है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो अमेरिका है फेड हाइक में ना, उसमें गोल्ड को डंप कर रहा है जानबूझ के वो, राइट। और इसी चीज का जो फायदा है वो मोस्टली एशियन कंट्रीज उठा रही है। अगर आपने गोल्ड इंपोर्ट की एक लिस्ट में जारी करूंगा, आप गूगल पे जाकर देखेंगे कि अभी कौन-कौन गोल्ड ज्यादा इंपोर्ट कर रहा है, तो उसमें सबसे पहले आता है चाइना का नाम, फिर आता है इंडिया का नाम, काफी सारी कंट्रीज मलेशिया वगैरह सब गोल्ड में गोल्ड इंपोर्ट करने में लगी हुई है, क्योंकि अभी दोस्तों सस्ता मिल रहा है, डंप होने की वजह से तो एशियन मार्केट क्या गोल्ड को लूट रहे हैं, ठीक है ना, वो निकाल ले ले जाए ले जा रहे, मतलब भरे जा रहे हैं, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है दोस्तों। किसी भी कंट्री में अगर आपके पास गोल्ड ज्यादा है, गोल्ड रिजर्व ज्यादा है, तो उसको एक अच्छा माना जाता है इकोनॉमी के लिए, राइट, ठीक है ना। और आपकी जो भी आरबीआई वगैरह की हमारी जो रेपो हाइक वगैरह है और जो भी आरबीआई के नोट वगैरह का होता है ना, उसमें काफी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है गोल्ड, राइट, ठीक है ना। तो गोल्ड में हम दूसरे स्थान पे है और आने वाले टाइम पे शायद हम चाइना को भी पीछे छोड़ देंगे। हालाँकि हम घर में कितना गोल्ड है अगर वो मिला के कंट्री का गोल्ड देखें तो शायद मुझे लगता है कि दुनिया में हम नंबर वन हो गए, ठीक है ना। लेकिन वो गोल्ड काउंट नहीं किया जाता है, जो गवर्नमेंट के पास गोल्ड है उसी को काउंट किया जाता है दोस्तों। तो बात कर लेते हैं, देखिए अभी सोलह सौ forty three point nine zero पे ट्रेड कर रहा है, one point three four percent की नीचे डाउन है। तो बात कर लेते हैं वनडे के चार्ट की सबसे पहले। तो वनडे का चार्ट क्या कह रहा है जी, वनडे का चार्ट कह रहा है कि भाई साहब सोलह सौ तैंतालीस पॉइंट नाइन जीरो पे है अभी। तो वन वीक का चार्ट क्या कह रहा है देख लेते हैं। वन वीक का chart is not quite convincing, मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा कन्विंसिंग दिख नहीं रहा है मुझे। वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं। वन मंथ का चार्ट काफ़ी ज़्यादा एक ब्रेकआउट बना रहा है, आप देख ही रहे हैं, ठीक है ना, किस लेवल पे एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट हो रहा है। तो मुझे लग रहा है देखो यहाँ पे अगर हो सकता है रिवर्स ट्रेंड हो, मैं आपको लेवल्स बताऊंगा। सबसे पहले मैं आउटलाइन बता देता हूँ कि ये हो क्या रहा है वन मंथ थ्री मंथ के चार्ट में। ठीक है, थ्री मंथ का चार्ट डाउन दिखा रहा है, सिक्स मंथ का चार्ट भी डाउन दिखा रहा है, वन ईयर का चार्ट भी डाउन दिखा रहा है दोस्तों। तो ऑन एंड ऑल अगर आप देखें, लेकिन यहाँ पे रिवर्स होने की संभावना भी है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मेरे काफी क्यों लोग क्वेश्चंस करेंगे कि one day to one year का चार्ट क्यों देख रहा हूँ जब मुझे मंडे और शॉर्ट टर्म का करना है तो थ्री मंथ तक का काफी है। देखो दोस्तों, मैंने पहले भी बोला है, हमेशा जब भी आप इन्वेस्ट करते हैं, गोल्ड हो या क्रूड ऑयल हो, नेचुरल गैस हो, हमेशा ये ध्यान रखिए। सबसे पहले क्या होता है ना, यूजुअली ये ह्यूमन टेंडेंसी है, हम लोग आते हैं स्टॉक मार्केट में सीधा हम यही सोचते हैं कि प्रॉफिट कमाना है, राइट। हमने थोड़ा बहुत रिसर्च किया, फिर हम सोचते हैं कि हमको प्रॉफिट कमाना है, बस ये हमारा होता है, राइट। लेकिन कभी ये नहीं सोचते हैं कि प्रॉफिट से पहले आपको ये मेक श्योर करना है कि आपको किसी तरह का लॉस नहीं हो, आपकी जो कैपिटल है वो सबसे पहले सेव होनी चाहिए, राइट। यह उसी तरीके का है कि जब आप कार चलाना सीखते हैं, आप लगाते हैं रेस, आपको पसंद होता है रेस लगाना, लेकिन जब तक आपको ब्रेक लगाना नहीं आता है you will not able to do anything, right. तो सबसे पहले ब्रेक लगाना सीखे, उसके बाद एक्सेलरेटर लगाना सीखे, ठीक है ना। तो सबसे पहले ये चीज़ है कि अपनी कैपिटल को सेव कैसे करना, सबसे पहले वो सीखे, उसके बाद मुनाफे की बात करें, राइट। तो वही चीज़ है दोस्तों, अभी यहाँ सोलह सौ तैंतालीस पे है, तो हम जब भी कोई ट्रेड करते हैं तो सबसे पहले हम सोचते हैं कि भाई वो इंट्राडे हो, बीटीएसटी हो या शॉर्ट टर्म हो, हमको वन ईयर तक का चार्ट देखना है। क्योंकि कभी कभार दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है जो one year, six month, three month, one month, one month में जो रेजिस्टेंस होता है वो आपको वन वीक में नहीं दिखता है, ऑब्वियसली थ्री मंथ का होता है। कभी कभार एक कॉमन रेजिस्टेंस सब में आता है, one day to one year के रेजिस्टेंस में, वो बहुत बड़ा ब्रेकआउट होता है, राइट। तो हम जब अपना पैसा लगा रहे हैं इतना बड़ा, तो मुझे हम लोगों को मेक श्योर करना चाहिए नो, अगर एक सिंगल रुपीज भी लगा रहे हैं, that is our hard earn income money, right. तो उसका किसी भी तरीके से यू नो हमें कोई नुकसान ना हो, इसीलिए मैं वन टू वन ईयर का देखता हूँ। अपने को दिक्कत क्या है वन ईयर का देखने में चार्ट, ठीक है ना। और काफी जो नए सब्सक्राइबर्स व्यूअर्स होंगे वो लोग बोल रहे होंगे कि यार कैंडल स्टिक नहीं देख रहे हैं, तो एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर को तो पता ही है नॉर्मल चार्ट से हमने तीन महीने ट्रेड कर रहे हैं और मुझे लगता है कि हमारा प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा है। आप जाके वीडियोस देख सकते हैं और टेली कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि मैं सही बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ, राइट। तो सोलह सौ तैंतालीस पॉइंट नाइन जीरो पे है। आ, अभी मैंने पूरा चार्ट देख लिया। आप देखिए यहाँ पे एक बहुत ही अजीबोगरीब चीज़ नजर आ रही है आपको, वन डे में नहीं वन मंथ के चार्ट में। देखिए अगर यहाँ से 1640 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, वापस से रिपीट नहीं करूंगा, शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में बता रहा हूँ सबसे पहले मैं, उसके बाद आपको स्विंग ट्रेडिंग Monday में क्या रहेगी, इंट्राडे में क्या रहेगा वो बताऊंगा। अगर यहाँ 1640 के नीचे जाता है और सस्टेन करता है for at least two to three minutes in short term trading, right. Short term trading can be like maybe one day to one week और मैक्स टू वीक, राइट, इससे ज्यादा नहीं, राइट। तो 1640 के अगर नीचे जाता है ये, तो आप मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा CRASH होगा मेरे हिसाब से। आप सोच नहीं पाएंगे कि कितना बड़ा CRASH होगा मेरे हिसाब से। इजीली आपको 1625 के लेवल दिख जाएंगे यहाँ से, ठीक है ना। इसमें तो इतना भी बहुत ज़्यादा होता है, दो या तीन चार परसेंट भी गोल्ड में अगर डाउनफॉल होता है तो एक बहुत बड़ा डाउनफॉल होता है, राइट। तो सोलह सौ चालीस अगर के नीचे जाता है तो शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में मेरे लेवल्स रहेंगे 1625 के, ठीक है ना। और उसके बाद अगर 1620 को तोड़ता है तो मुझे लगता है कि फिर तो बहुत ज़्यादा ही कुछ मार्केट पूरे CRASH हो जाएगा, राइट, ठीक है ना, गोल्ड का मार्केट, राइट। लेकिन अब ऊपर के लेवल देख लेते हैं शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में क्या रहेंगे। देखिए अगर यहाँ से एक रिकवरी होती है, देखो तो वन वीक के चार्ट में मुझे कोई रिकवरी नहीं दिख रही है, आपको बिल्कुल भी रिकवरी नहीं दिख रही होगी, लेकिन वन मंथ के चार्ट में और वन डे के चार्ट में आपको थोड़ी बहुत रिकवरी दिख रही है, राइट। क्या वो रिकवरी सस्टेन हो पाएगी, आगे स्टडी हो पाएगी? तो देखिए अगर ये 1600 यहाँ से 1600 अगर मैं मानूं 50 के ऊपर जाता है, ठीक है ना, सो शॉर्ट टर्म में बोल रहा हूँ, 1650 के ऊपर जाता है तो मुझे लग रहा है कि आपको वापस से आ, मुझे लग रहा है सोलह सौ बासठ तिरसठ के लेवल्स आपको शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में दिख सकते हैं। अगर 1650 के ऊपर जाता है सस्टेन करता है तो ज़्यादा वहाँ पे आपको लेवल्स दिखाई नहीं देंगे ऊपर साइड में, क्योंकि काफ़ी सारा रेजिस्टेंस है वहाँ पे। आ, मुझे लग रहा है कि सोलह सौ सड़सठ अड़सठ के ऊपर बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, तो 1650 के ऊपर ही किसी तरह का बाय होता है और वो भी आपको सिर्फ एक परसेंट, ज़्यादा ज़्यादा एक या डेढ़ परसेंट सोलह सौ साठ के आसपास का आपका दिखाई देगा दोस्तों। तो शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में अगर आप मुझसे कॉमन थिंग्स पूछे कि ये तो हो गए हमारे लेवल्स की बात कि हमने टेक्निकल चार्ट की वजह से हमने ये लेवल्स निकाले, अगर आप मुझसे एक पूछे कि भाई आपको क्या लग रहा है शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव, तो दोस्तों मैं यही बोलूंगा कि यहाँ पे मुझे वापस से 1625 के लेवल्स दिख रहे हैं डाउन साइड। लेकिन एक चीज मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको क्या लग रहा है और मुझे क्या लग रहा है out of the picture, right, ठीक है ना, out of the logic, right. एक चीज होती है ना लॉजिक, एक चीज होती है टेक्निकल, उसके ऊपर आपको क्या फील हो रहा है, क्या हो रहा है, that is doesn't mean at all, right, उसका कोई मतलब नहीं होता है, because we always discuss about product fit market, right, कि अभी मार्केट का क्या हाल है और मार्केट हमको क्या कह रहा है, तो वो आपको करना होता है। लेकिन कभी-कभी मैं इनर इंस्टिंक्ट पे भी जाता हूँ अपनी, लेकिन उसको डिसाइड वो, वो बहुत हाई लेवल की बातें होगी दोस्तों, वो शायद आप अभी उस लेवल पे नहीं है, ठीक है ना। तो काफ़ी चीज़ें होती है, तो हम लोग उसको काफ़ी चीज़ों को विजुअलाइज करके भी लेवल्स वगैरह लेते हैं। तो यहाँ आप अपने लेवल्स के हिसाब से जाइए, 1650 के ऊपर जाता है तो 1660 के रहेंगे, 1640 के नीचे जाता है तो फिर आपको 1625 के लेवल मिलेंगे। ये तो शॉर्ट टर्म हो गए। अब मैं इंट्राडे की बात कर लेता हूँ। देखो इंट्राडे ट्रेड में क्या होने वाला है, इंट्राडे में बता दूँ, इंट्राडे के लिए हमको वन वीक का चार्ट देखना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ से अगर देखिए इंट्राडे में अगर ये 1645 के ऊपर जाता है, ध्यान सुनेगा दोस्तों, वापस से रिपीट नहीं करूंगा, 1645 के ऊपर जाके वहां सस्टेन करता है एटलीस्ट फॉर टू मिनट्स। अब वॉलेटिलिटी को मद्देनजर रखते हैं, देखो वॉलेटिलिटी आजकल हर जगह चल रही है, तो 1646 के ऊपर अगर सस्टेन करता है at least for two to three minutes, ध्यान रखिएगा दोस्तों, मैं ऐसे टुक्के में नहीं बोल देता हूँ कि एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट वहां पे वेट करना, ऐसा नहीं। इसके लिए पूरी रिसर्च होती है दोस्तों। मैं क्यों बोलता हूँ वो मैं डिटेल में नहीं बता सकता, वो आप मेरे अजय के उल्टे चश्मे में जाके आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो 1645 के ऊपर और आप वॉलेटिलिटी को मद्देनजर रखते हैं, 1646 के ऊपर अगर सस्टेन करता है for at least three to four minutes, आप वहां पे वेट करिए अच्छे तरीके से, कोई जल्दबाजी नहीं है, राइट। सोलह सौ छियालीस पे वेट करता तो मुझे लगता है कि आपको सोलह सौ बावन के आसपास के लेवल्स आपको वहां पे मिल जाएंगे गोल्ड में, राइट। वही अगर देखो यहाँ पे इंट्राडे लेवल भी सेम है और शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव का जो नीचे का एसएल है वो भी सेम है। 1640 के नीचे जाता है तो मुझे लगता है कि आपको इमीडिएटली सोलह सौ, यू नो, बत्तीस और सोलह सौ तीस के लेवल्स फटाफट मिल जाएंगे आपको, राइट। अगर 1625 मिलता है और 1620 के नीचे भी जाता है तो फिर तो बहुत ही ज़्यादा क्राइसिस रहेगा, राइट। तो 1640 के नीचे सेल है और आपको मिल जाएंगे 1630 और सोलह सौ अट्ठाईस के लेवल्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो जो भी आपको लगता है आप उस हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। On and all I am quite bearish on gold as well. तो आप ऐसे नहीं, अभी मैं सब पे बीरिश हूँ, you know काफी लोग मुझसे पूछते हैं यार आप सब पे बीरिश हो गए हो, और यार मतलब मुझे ये क्वेश्चन ही समझ नहीं आता उनका। वो ये लोग बोलते हैं आप सब पे बीरिश क्यों हो रहे हो? अरे मैं बीरिश नहीं हो रहा हूँ भाई, मार्केट बीरिश हो रहा है इसलिए मैं बीरिश बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है ना। तो उनका क्वेश्चन गलत है। तो उनका क्वेश्चन ये होना चाहिए कि आप टेक्निकल चार्ट आपको ऐसा बीरिश क्यों लग रहा है, चार्ट मार्केट बीरिश क्यों लग रहा है, आप क्यों बीरिश हो रहे का मतलब मुझे समझ नहीं आता है। कोई पर्पसफुली बीरिश होता है क्या? मेरे बीरिश होने से मार्केट तो चल नहीं रहा है, right. So you have to ask very smart questions, okay, if you really want to be a smart investor, right. चलिए बात कर लेते हैं हम इंडियन मार्केट के, हमारे प्यारे इंडियन मार्केट की। वापस से चले जाते हैं हम हमारे इंडियन मार्केट पे, ठीक है ना। अब आ गए पचास हजार निवासी पे। अब सब लोग तो ये पूछते हैं यार गोल्ड खरीद लूँ क्या यार यहाँ पे इस लेवल पे, ठीक है ना, क्योंकि बहुत महंगा होता है गोल्ड, बाद में खरीदा नहीं जाता शादी ब्याह वगैरह में, राइट। तो हम यहाँ पे वो फिजिकल गोल्ड की बात नहीं कर रहे हैं, चलो यहाँ बात कर लेते हैं ट्रेड की। Gold mini future trade number 22 की सीरीज आपके सामने दोस्तों। तो चलिए बात कर लेते हैं। देखिए कभी कभार क्या होता है ना कि ये जो इंटरनेशनल गोल्ड का मार्केट है यूएस का, वो अलग चलता है और इंडिया का मार्केट चलता है। देखो क्रूड ऑयल नेचुरल गैस में ऐसा नहीं हो सकता, ध्यान सुनिएगा दोस्तों, क्रूड ऑयल नेचुरल गैस में ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि इंटरनेशनल मार्केट अलग रिएक्ट करे और इंडियन मार्केट अलग रिएक्ट करे। स्क्वायर ऑफ में हो जाता है, कभी कभार होता है ना, जैसे डो जोन्स में थाउजेंड पॉइंट नीचे गया लेकिन निफ्टी पाँच सौ जाता है, लेकिन अगले दिन वो एडजस्ट कर लेता है।
वो हो सकता है, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि वो नीचे जा रहा हो, इंटरने-, इंटरनेशनल मार्केट क्रूड ऑयल का नीचे जा रहा हो और हमारा मार्केट क्रूड ऑयल का ऊपर बढ़ रहा हो। लेकिन गोल्ड में ऐसा पॉसिबल है, गोल्ड में ऐसा डेफिनेटली पॉसिबल है। गोल्ड में हर चीज इंटरनेशनली कनेक्टेड है, लेकिन गोल्ड में डेफिनेटली पॉसिबल है कि इंडियन मार्केट ऊपर जाए और नि-, इंटरनेशनल मार्केट नीचे जाए। और अभी तो ये हो ही यही रहा ना, अगर हम यूएस का मार्केट देख रहे हैं तो यूएस कर ही तो यही रहा है, डंप कर रहा है, तो उनका मार्केट तो आइडियली नीचे जाना ही चाहिए। लेकिन हम उनका नीचे, उनका तो मार्केट, हाँ उनका मार्केट ऊपर जाना चाहिए, हमारा नीचे जाना चाहिए ना। काफी सारी चीजें हैं, मैं वो बहुत सारी चीजें अगर डिस्कस करूंगा तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा और आपके कमेंट्स भी बहुत बड़े लंबे लंबे आएंगे, राइट, ठीक है ना। तो पचास हजार नेवासी पे अभी ट्रेड कर रहा है, तो वन डे का चार्ट देख लेते हैं, as usual one day to one year का चार्ट्स। तो देखिए यहाँ पे भी आपको ऊपर जाते हुए दिखा है इन्होंने, एग्जैक्टली वही ट्रेंड दिखाया है जैसा इंटरनेशनल मार्केट ट्रेंड दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखिए मुझे नहीं लगता यहाँ पे किसी तरह का बाय आपको दिख रहा है। वन मंथ में फिर से मुझे लग रहा है कि आपको, अ, यहाँ पे अगर ये ऊपर जाता है, देखो पचास हजार नेवासी है, तो अगर वन मंथ के चार्ट पे अगर आप देखें तो मुझे लग रहा है कि अगर ये पचास हजार एक सौ बीस के ऊपर जाता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, पचास हजार एक सौ बीस के ऊपर जाता है, एक सौ बीस नहीं, आई वुड से लाइक पचास हजार नेवासी, पचास हजार एक सौ पचास, sorry guys, Fibonacci series draw करिए। कभी कभार मैं, मैं कैंडल स्टिक तो यूज करता नहीं हूँ, आपको पता ही है। शायद मुझे लगता है कि यूट्यूब के इतिहास में शायद एक पहला ऐसा चैनल होगा, सीरियसली ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, यूट्यूब के इतिहास में पहला ऐसा चैनल होगा। और आपको चैलेंज है दोस्तों, अगर कोई ऐसा चैनल आपको दिखे जहाँ पे वो जो अपने लेवल से वो नॉर्मल चार्ट से दें जैसा मैं देता हूँ, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में देखिए, मैं भी ज़्यादा ही देखता हूँ कि ऐसा कौन सा यूट्यूब चैनल है जो, अ, मेरे जैसे ट्रेड करता है। या हो सकता है कि अब आपको आने वाले टाइम में मेरी कॉपी होने लग जाए, क्योंकि मैंने देखा है, मैं अपनी तारीफ नहीं करूंगा दोस्तों, जिनके वन मिलियन सब्सक्राइबर है, नाम नहीं लूंगा उनको, वो क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस में ट्रेड नहीं करते, वो सिर्फ स्टॉक मार्केट में करते हैं, काफ़ी बड़े, अ, यूट्यूबर है, तो उनके वन मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, लेकिन वो मैंने देखा कि वो मेरी धीरे धीरे मेरे स्टांस की कॉपी करने लगे। So that is quite unusual कि मेरा एक छोटा सा चैनल है उसकी वो कॉपी करने लगे सडनली, और तो <laughs> और वो कॉपी ही थी दोस्तों, काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने कॉपी की है, तो अच्छा लगता है दोस्तों। तो चलिए बात कर लेते हैं पचास हज़ार नेवासी में। आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा अगर कोई आपको ऐसा दिखता है जो इस नॉर्मल चार्ट से आपको ट्रेडिंग लेवल्स वगैरह दे रहा हो विदाउट कैंडल स्टिक, राइट। पचास हज़ार नेवासी पे है दोस्तों, अगर ये पचास हज़ार एक सौ पचास के ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो आपको मुझे लगता है कि इंस्टेंट रिकवरी दिख सकती है। पचास हज़ार एक सौ पचास के ऊपर आपको ईजिली मुझे लग रहा है कि, अ, पचास हज़ार, अ, चार सौ के लेवल्स आपको दिख सकते हैं, वापस से पचास हज़ार तीन सौ पचास चार सौ के लेवल्स दिख सकते हैं। आप अपने हिसाब से दोस्तों ट्रेड कर सकते हैं। डिस्क्लेमर दे देता हूँ, this channel is only for educational purpose, I am not a certified SEBI advisor, I am not certified, certified any kind of financial advisors. अगर आपको किसी की, अगर आपको ट्रेड करना है तो आप सर्टिफाइड फाइनेंशियल एडवाइजर के पास जाइए, SEBI एडवाइजर के पास जाइए जिनके पास सर्टिफिकेशन हो, उनके ओपिनियन लीजिए, तो वो शायद आपको ढंग से करवा पाएंगे। और मैं आपको किसी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, राइट। तो आपके प्रॉफिट एंड आपके लॉस के लिए सिर्फ आप ही जिम्मेदार है, मेरी कोई भी जिम्मेदारी नहीं है। तो ये एक डिस्क्लेमर है दोस्तों, मैं दे देता हूँ। फिर भी लेवल्स वगैरह तो मैं देता ही हूँ एजुकेशन चैनल्स, तो राइट, ठीक है। पचास हज़ार एक सौ पचास के ऊपर आप करते हो, ये मैं इंट्राडे का बता रहा हूँ, पचास हज़ार एक सौ पचास के ऊपर करते हो तो आपको पचास हज़ार साढ़े तीन सौ चार सौ के लेवल्स आपको इजीली वहाँ पे उसी दिन देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ से अगर रिकवरी होती है तो मुझे लगता है कि शार्प रिकवरी होगी, स्लो रिकवरी नहीं होगी, एकदम से वी पैटर्न बनेगा, ठीक है ना। और अगर नहीं होती है नीचे के लेवल में ध्यान रखिएगा नीचे दोस्तों, अगर ये पचास हजार के नीचे आया ना दोस्तों, पचास हजार एक लैंडमार्क है, पचास हजार एक क्रिटिकल लैंडमार्क है, अगर इसके नीचे जाता है तो मुझे लग रहा है कि फिर जो CRASH आएगा इसमें रोके ना रुकेगा दोस्तों, ठीक है ना। पचास हजार के नीचे तो इंट्राडे में भी पचास हजार के नीचे के मेरे हिसाब से आपको सेल है और आपको फोर्टी नाइन थाउजेंड मुझे लग रहा है कि इंट्राडे में अगर आप सेफ एक ट्रेड कर रहे हैं तो मुझे लगता है forty nine thousand seven hundred के लेवल्स आपको नीचे इजीली दिख जाएंगे, जो कि होंगे अराउंड मुझे लगता है पॉइंट फाइव परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा होगा, राइट। तो मुझे लग रहा है कि आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। ये मेरे लेवल्स हैं, जो मेरे लेवल्स नहीं बेसिकली ये चार्ट के लेवल्स हैं। और अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं, अब शॉर्ट टर्म का बता देता हूँ दोस्तों, शॉर्ट टर्म में एक बुलिश रैली आने के लिए क्या लेवल्स रहेंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, बुलिश रैली आने के लिए मेरे लगता है कि अगर आप ये पॉइंट्स देख रहे हैं, अगर if you are going to generate a Fibonacci series, I would say like around uh, if you gonna see the six month chart as well, and there is a uh, quite I would say like breach of points here, and uh, you will see like around uh, uh, अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर जाता है दोस्तों तो मुझे लग रहा है कि नियर टाइम में आपको फिफ्टी वन थाउजेंड के वापस से लेवल्स आपको इजीली दिख सकते हैं, ठीक है ना। तो गोल्ड में ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता नहीं, आपको पता है वन परसेंट फ्लक्चुएशन, फ्लक्चुएशन होना बहुत बड़ी बात होती है, राइट, ठीक है ना। हालांकि यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, तो फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर आप शॉर्ट टर्म में ऊपर की तरफ बाय कर सकते हैं। नीचे के लेवल्स आपको बता देता हूँ वापस से। नीचे के लेवल्स में देखिए दोस्तों, अगर आप वन मंथ का चार्ट देखें तो मुझे लग रहा है कि अगर ये फोर्टी नाइन थाउजेंड के नीचे जाता है, ध्यान सुनिएगा दोस्तों, forty nine thousand seven eighty five के नीचे जाता है, एक बार मैं थ्री मंथ का भी देख लेता हूँ, ठीक है, सिक्स मंथ का भी देख लेते हैं। हाँ, so forty nine thousand seven well minute, अगर आप ड्रॉ करें फिबोनाची सीरीज, एक ये वाला पॉइंट ले लीजिए, एक ये वाला पॉइंट भी ले लीजिए आप, ठीक है ना। So I would say like अगर forty nine thousand eight hundred fifty के नीचे जाता है तो मुझे लग रहा है कि आपको लेवल्स दिख सकते हैं अराउंड समवेयर फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास, clear cut, right. So I think that will be, if you ask in a short term perspective, I would say like I'm, I'm quite bearish about it, right? ठीक है ना। uh, मुझे लग रहा है बीरिश ही रहूंगा मैं, लेकिन uh, लगने का मैं पहले ही बोल चुका हूँ आपको, लगने से कोई फर्क नहीं पड़ता। You have to understand the product fit markets, right, how the product fit market works. Uh, so we have to react according to the markets levels and the Fibonacci series and everything, right? So this is the levels, right? And uh, this is it. And if you ask me in a normal perspective, like how I see all these things out of these charts and only for the news related informations and all. So अगर आप चाहते हैं कि एक मिनट के लिए मैं चार्ट को अलग से रख लूं, निकाल लूं और सिर्फ बात करूं न्यूज पे, स्टैट्स पे बात करूं, तो मुझे लग रहा है कि स्टेट्स के बेसिस पे मुझे लग रहा है कि क्वाइट बीरिश अबाउट इट, क्योंकि अभी तो डील हुई है दोस्तों, राइट, अभी काफ़ी डील हुई है, लेकिन अब ऑन एंड ऑल मुझे लगता है कि नियर टर्म में काफ़ी नीचे जा सकता है दोस्तों। और I would expect around 49,000, but अगर ऊपर के हमारे लेवल्स तोड़ते हैं तो 51,000 भी आ सकता है दोस्तों। It's a nature of I would say like you know gold and these commodities and all, right. तो आई होप, आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आया आपको दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए दोस्तों, राइट। एंड uh, अगर आपको इसी तरह के आगे भी वीडियोस चाहिए कुछ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला बटन जो है ना आपको दिख रहा है ना, ये वाला, ये वाला दबा के ऑल जरूर दबाना। अगर आप ये नहीं दबाते तो आपको नोटिफिकेशंस नहीं मिलेंगे। So with this call this is and signing off.